आज बात करने वाले हैं MG Hector Plus 7 Seater के बारे में 6 Seater version में अल्रेडी काड़ी अवेलिबल थी इंजिन मार्केट में बट कुछ बदलाओ के साथ में इसे लॉंच किया गया है इंजिन मार्केट में फिर से नई प्राइस के साथ में तो चलिए जानते हैं तो स्टार्ट करते हैं प्राइसिंग से और प्राइस चार्ट आप लोगों के सामने हैं Hector 2021, Hector Plus 6 Seater और Hector Plus 7 Seater चुकि इस वीडियो में सुर्फ Hector Plus 7 Seater की बात हो रही है तो मैं उसी की प्राइस रिडाउट करूँगा आप चाहें तो इस वीडियो को पॉस करके Hector 2021 की भी प्राइस दीख सकते हैं बट अल्रेडी उसके लिए एक separate वीडियो चैनल के उपर आने वाली है तो आप उसका वेट कर लीजी जाद अच्छे से समझ में आ जाएगा अब स्टार्ट करते हैं इसमें एक नया वीरियंट भी एड़ाउन हुआ है वो आप लोगों को दिख रहा होगा सबसे पहले इसमें आप लोगों को मिलेगा style वीरियंट जो की पैट्रोल में है 13.34,800 रुपीज का manual version के साथ में वहीं अगर आप सूपर लेते हैं तो 14.84,800 रुपीज आपको मिलता है hybrid manual अब अगर आप लोग डिजल में देखते हैं सेम यही style वीरियंट जो की basic वीरियंट है हेक्टर प्लस 7 सीटर का यह आपको पड़ेगा 14.65,800 रुपीज का और अगर आप सूपर वीरियंट लेते हैं तो यह आपको पड़ेगा 15.75,800 रुपीज का स्मार्ट वीरियंट के बात करें तो यह सिर्फ आपको diesel वीरियंट में अविलेबल होगा 17.51,800 रुपीज में और select जो की single एक वीरियंट हेक्टर प्लस 7 सीटर में ही मिलेगा hybrid, manual, automatic जो भी है वो सारे वर्जिन आप लोगों को यहाँ पे screen पे दिखाई दे रहे होंगे तो यह तो रही price की बात अब on-road price तो definitely सभी streets में अलग-अलग होती है mechanically जो है वो भी गाड़ी पूरी steam है specs जो है वो last में मैं आप लोगों को बता ही दूँगा और नीचे article के link दी होई है जो अपनी website पे post हो चुका है जा के आप आराम से rate out भी कर सकते हैं तो सबसे पले अगर देखेंगे तो front में आप लोगों को काफी massive सी दिखने वाली front treatment के साथ में एक grill मिलने वाली है बीच में MG का logo chrome में बहुत ही प्यारा दिख रहा है उसके just नीचे 360 degree camera का front camera जो है mount किया हुआ है एंड जो headlamp setup है वो बिल्कुल similar है जैसा कि आप नॉर्मल हैक्टर में देखते हैं देख सकते हैं काफी अच्छी तरीके से यह जो है दिखाई दे रहा है LED projector headlamp मिल रहा है आपको इसमें front parking sensor, stowing hook भी जो है वो दिखाई दे रहा है अब जो LED daytime running lights हैं वो उपर की तरफ place की गई है bonnet और bumper के just beach में place की गई है और definitely यह दिखने में काफी अच्छी लगती है turn indicators भी जो है आप लोगों को नीचे जो headlamp assembly है वहीं पर मिलेंगे अब side profile के अगर बात करूं तो automatic fold unfold mirror जो है वो यहाँ पर दिया है और mirror के ओपर ही LED जो है turn indicators मांट किये हुए है Hector Plus की badging जो है rear side में आपको देखने को मिलेगी और जो rear design है वो बिल्कुल similar है जिसा पहले आया करता था Hector Plus में इसमें कोई update नहीं किये गए है chrome strip ही मिलती है और जो Hector facelift आई है 5-seater version में उसमें आपको प्याम ब्लाक फिनिश है वो मिलती है बाकी रियर जो गूंपर है उस पर चार पारकिंग सेंसर मिल जाता है और नमबर प्लेट लाइट जो होती है उसी के पास में आपको camera मांट किया हुआ है बाकी सभी चीजें सेम है या जो window lines वागे रहे है वो भी सेम है roof rails सभी details रहे है वो सेम रखी गई है exterior में और कोई भी बड़े बडलाओं नहीं किये गए है अब जो exterior का जो changing वाला पार्ट है जो आप सोच रहे होंगे वो है 18 inches के dual tone alloy wheels अब इस गाड़ी को यह alloy wheels मिल गए है और finally यही चाहिए था because जो hectare है गाड़ी overall इसका जो presence है road presence या body की design है उसको देखते हुए जो पहले 17 inches के अलवे wheels आया करते थे वो काफी छोटे लगते थे और जो wheel arches है उनमें अलगी ऐसा लगता था कि या तो शायर यह spare wheel लगा रखा है और proportion जो है वो proper बैठता नहीं था तो अब जो symmetry है वो का इंस्टाग्राम पर देख सकते हैं almost 30,000 views हो चुके हैं तो अब आगे चलते हैं और interior में आजाते हैं फिटाफट से क्योंकि लिए interior इस गाड़ी का बहुत ही ज्यादा fresh feel हो रहा है absolutely जब भी इस गाड़ी को आप explore करेंगे आप इसको बैठेंगे तो आपको काफी freshness जो है व नहीं होंगे उपर आपको काफी बड़ा panoramic sunroof मिल जाता है almost पूरी जो रूफ है वो आपको clear out visible हो जाती है रूफ से बाहर आप जो है clearly visible कर सकते हैं shade जो है वो भी काफी अच्छा है और यहाँ पर steering wheel वागिर आप लोग देख सकते हैं सबी चीजें काफी सही है सीट की formation एक बार समझ ली जाए इसमें आप लोगों को जो है फ्रेंट में दो लोग बढ़ेंगे definitely driver and co passenger उसके बाद में जो है अब captain seat हटा कर यहाँ पर bench seat जो है वो दे दी गई है अब bench seat में आप लोगों को तीन adult बैठने की यहाँ पर comfortable आराम से बैठने की जगार दी गई बात की जाया है तो महाँ पर आप लोग दो मतलब बोल सकते हैं कि 14-15 साल के बच्चों को जो है वो बिठा सकते हैं महाँ पर बच्चे ही बैठना पसंद करेंगे और पीछे भी उन लोगों के लिए charging point वगरे जो है उसकी facilities company provide करती है यह काफी अच्छी बात है next अब एक और बात आपको बता दूँ कि जब तीनों रो उपर होती है तब भी boot space जो है वो काफी आपको decent सा मिल जाता है ऐसा नहीं है कि जो इसकी rival है XCV 500 उसमें तो बिल्कुल ना के बराबर boot space बचता है तो इसमें boot space थोड़ा सा बड़ा होता है और थोड़ा बुता आप सामन लग सकत है अब बात करते हैं कि इंटीर में changes क्या हुआ है तो जो changes है वो physically नहीं है वो technically है जैसा कि अब इसके दर आप लोगों को जो है 35 प्लस English command जो है वो समझ जाएगी गाड़ी और आप हें जी बूलिए और उसके बाद में खुल जा सिम सिम बोलेंगे sunroof खुल जाएगा और वो भी इंडिया की पहली एसी automobile website है जहां पर English में content आप लोगों को provide होता है तो definitely एक बार जरूर से चेक आउट करो support करो अब बात करते हैं इसके इंदर और क्या features मिलते हैं तो 60 प्लस connected features तो आपको मिलते ही हैं कई सारे safety features से ही गाड़ी लाइस है geofencing वोगेरे कर सकते हैं अ अगर critical condition में गाड़ी चले जाती ही टायर प्रेशर बहुत जादा कम होता है तो यह आपको सिर्फ बीप के through नहीं सिर्फ बोल के direct बताईगी कि क्या जो हवा का pressure है वो कम हैं कौन से टायर में हैं क्या करवाना चाहिए और nearest air pressure वगेरे वो भी search करने में help करेगी तो overall जो control, auto dimming, IRVM, rain sensing wiper, automatic head lamp and बाकी दूसरे tech features बहुत सारे तो यह है Hector Plus 7 Seater I hope आप लोगों को यह गाड़ी पसंद आई होगी अब last but not least इसकी road presence की बात कर ली जाए तो वो भी एक बार आप देखी लो कि इसकी road presence है कैसी गाड़ी जो दिखने में काफी अची लगती है काफी massive है और इसकी road presence भी काफी अची है अभी भी चूंकि इस गाड़ी को आप लोगों के साथ शेर करें I hope आप लोगों को यह सभी details पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक करो शेर करो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो अभी सब्सक्राइ सब्सक्राइब इक सी वीडियो इम्पर्टरेंट वीडियो आपो ओको में शेर करें आपोगों उसका नोटिफिकेशन में चाही है और आप यह कोई भी इंपर्टरेंикомएंट कर डियो देखते हैं नीचे कमेंड करreated Instagram पर जोईन नियए जणों सरो जाइए वहापर आप मैंल झाल झाल